Hi guys, welcome back to my channel CR kitchen vlogs. Guys, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ चावल के साथ इस हरे कैप्सूल का यूज़। बहुत ही बढ़िया यूजफुल नुस्खा है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, बेल आइकन दबा लें ताकि आपको नया वीडियो सबसे पहले मिले। तो मैंने यहाँ पर चावल ले रखे हैं थोड़े से और एक ये कैप्सूल ले रखा है। इनका बहुत ही बढ़िया मैं यूज़ बताने वाली हूँ आपको, बहुत ही अच्छा बेनिफिट है। तो यहाँ पर आपको एक मुट्ठी के करीब यानी कि 50 ग्राम के करीब आपको चावल ले लेने हैं। थोड़ा आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, 100 ग्राम के करीब। एक आपको साफ़ कपड़ा लेना है और इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल करके कपड़े को गीला कर लेना है इस तरीके से। दो चार छींटे डालने, ज़्यादा नहीं। अब आपको ये चावल इसके ऊपर डाल देने हैं कपड़े के ऊपर और इस तरीके से गीले कपड़े से चावल को रब करना है। इस तरीके से रब करने से क्या होगा कि इनके ऊपर जितनी भी डस्ट लगी होती है वो साफ़ हो जाएगी और हमें चावल गीले भी नहीं करने पड़ेंगे। ये तरीका बहुत अच्छा है और यूज करने का तरीका भी बहुत ही अच्छा है। तो ऐसे आपको रब करना है ताकि ये जल्दी से साफ़ हो जाए। थोड़ा सा ज़ोर लगा करके प्रेस करना है। तो यहाँ पर मैंने कर लिए हैं साफ़ इनको और एक कटोरी में वापस इसे डाल लेंगे। तो ये देखिए हमारे चावल जो है अच्छे से साफ़ हो गए हैं। अब आपको मिक्सर जार लेना है और इसके अंदर ये चावल डाल देने हैं जो हमने अभी साफ़ करके रखे हैं। अब इनके ऊपर ढक्कन लगा करके आपको पाउडर बना लेना है। अगर आप चाहें तो ये पाउडर बना करके ज़्यादा रख सकते हैं। चक्की से आप आटा बना करके रख लीजिए या फिर मिक्सी से इस तरीके से पीस करके रख लीजिए, बहुत ही अच्छा है। बार बार आपको झंझट नहीं होगा बनाने का, पीसने का। तो यहाँ पर देखिए मैंने पाउडर बना लिया, इसका बिल्कुल फाइन पाउडर बना लिया है। अब ये तैयार है। अब आपको एक कटोरी लेनी है और ये पाउडर लेना है। ये पाउडर बाकी जो बचा हुआ है ये आप एक डिबिया में डाल करके रख दीजिए और इसमें से हमें थोड़ा ही यूज करना है। डेढ़ चम्मच के करीब मैंने पाउडर लिया है। ये क्वांटिटी कम या ज़्यादा बना सकते हैं, लेकिन एक बार के लिए आप इतनी ही बनाएं, मैं आपको सजेस्ट करूँगी, ज़्यादा नहीं बनानी है। जिस हिसाब से मैं बता रही हूँ इसी हिसाब से बनाना आपको। अब आपको नारियल का तेल लेना है, एक चम्मच भर के एक बार डाल देना है इसके अंदर नारियल का तेल।
और अब आपको लेना है दूसरी चीज़, एलोवेरा जेल। अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा है तो वो भी आप डाल सकते हैं इसके अंदर, या फिर आप इस तरीके से जेल भी डाल सकते हैं, जैसा भी आपके पास अवेलेबल है वह आप इस तरीके से डाल सकते हो। तो एक चम्मच भर के आपको एलोवेरा जेल डाल देना है। अब आपको ये कैप्सूल लेने हैं, ये विटामिन ई के कैप्सूल है। एक आपको कैप्सूल लेना है और आगे से इसको कट करके इसके अंदर की जितना भी ये मटेरियल है इसके अंदर डाल देंगे। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छा नुस्खा बनने वाला है। एक बार आप यूज़ कर लोगे तो बार बार बना करके अपने आप यूज़ करोगे। अच्छे से इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। अभी इसके अंदर एक चीज़ और डालनी है। पहले आपको इसको मिक्स कर लेना है इस तरीके से। पहले नहीं डालेंगे, वो चीज़ हम बाद में डालेंगे। तो ये देखिए अच्छे से ये मिक्स हो गया है। अभी ये हार्ड दिखाई दे रहा है, वो चीज़ डालने के बाद ये बिल्कुल पेस्ट बन जाएगा, बहुत ही बढ़िया। अब आपको लास्ट की चीज़ है वो लेनी है। ये मैंने यहाँ पे डाल रखा है गुलाब जल। गुलाब जल आपको इसके अंदर दो चम्मच, तीन चम्मच, चार चम्मच अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हो आप, क्योंकि हमें इसका पेस्ट बनाना है। तो धीरे धीरे आप इसके अंदर चम्मच से हिलाते जाएं और ये गुलाब जल डालते जाएं। इस तरीके से आप जैसे जैसे मिक्स करते जाओगे बहुत ही बढ़िया स्मूदी सी बन जाएगी ये, और देखने में भी अच्छी लगेगी और यूज करने में तो पूछो ही मत, इतनी अच्छी लगेगी। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा मैंने गुलाब जल डाल करके इस तरीके से इसका पेस्ट बना लिया है। अब देखिए ये एक क्रीम की फॉर्म में आ गया है। इस तरीके से आ जाए तब आपको एक खाली डिबिया लेनी है और उसके अंदर डाल करके ये सारा पेस्ट रख लेना है आपको। ये देखिए कितनी बढ़िया दिखाई दे रही है स्मूदी। ये देखिए इसकी चमक देखिए। तो इस तरीके से आपको एक डिबिया में डाल लेना है और ढक्कन लगा करके फ्रिज में रख लेना है। एक हफ्ते तक आप इसे यूज़ कर सकते हो, एक हफ्ते तक ख़राब नहीं होगी, ढक्कन लगा करके फ्रिज में रखा हुआ। अब आपको यूज कैसे करना है, कब करना है वो देख लें।
तो छोटी सी डिबिया है ये, आप बड़ी डिबिया में भर के भी रख सकते हो, लेकिन ये काफ़ी है एक हफ्ते के लिए। आपको थोड़ी सी क्रीम लेनी है, हाथ पर लगा करके ये देखिए दिखा रही हूँ, ये देखिए इस तरीके से आपको लगाना है और ऐसे रब करना है, ऐसे लगा करके ये देखिए जैसे जैसे आप इस तरीके से हाथ से इसे रब करते जाएंगे चमड़ी के अंदर बैठ जाएगी ये और आप, आपको पता ही नहीं लगेगा कि हमने कुछ लगाया है। तो रात को सोते समय फेस वॉश करके और ये क्रीम लगा करके आप सो सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसके अंदर अच्छे से चमड़ी के अंदर रमा दिया है क्रीम को। तो ऐसे आप लगा लें तो इससे आपके चेहरे पे जितने भी दाग धब्बे हैं, झुर्रियाँ हैं, वो आपकी ख़त्म हो जाएगी और आपकी स्किन जो है कोरियन जैसी चमक जाएगी। इतनी सारी चीज़ें हमने इसके अंदर डाली हैं, वो सारी की सारी चीज़ें ही हेल्दी हैं और घर पे इस तरीके से बनाई हुई क्रीम बहुत ही बढ़िया होती है। तो आप इसे as a night cream use कर सकते हैं, कोई इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं है, सारी नेचुरल चीज़ें हैं। इस तरीके से यूज़ करके आप देख सकते हैं और आप थोड़े ही दिनों में काफ़ी रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपकी स्किन सॉफ्ट हो जाएगी, शाइन देने वाली हो जाएगी, आपको यकीन भी नहीं होगा ऐसी भी हो सकती है क्या। इसे आप एक बार सात दिन के लिए बना लें, जब ख़त्म हो जाए तब आप दोबारा से बना लें। जो हमने पाउडर बना करके रखा है वो इसीलिए बना करके रखा है। आप इसे डेली यूज़ कर सकते हो क्रीम की तरह, कोई इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट में ज़रूर बताएं। अगले वीडियो तक के लिए bye bye and take care.